बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। My YouTube family तो मेरा चैनल देखने से पहले आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लीजिएगा। जी स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। तो आज बनने जा रहे हैं ग्रेवी वाले आलू या कह लें आप शोरबे वाले। तो यह है मेरे पास एक किलो आलू, नमक, मिर्च, हल्दी, ज़ीरा और इसी का हम लगाएँगे भंगार। और मैंने लिए हैं दो टमाटर और अदरक लहसुन डेढ़ चम्मच और एक मग में लिया है पानी। ये रेसिपी है मेरी अम्मी की। ये हम लोग शादी से पहले जब कुछ समझ नहीं आता था तो ये बना लेते थे तो बहुत मज़े का लगता था। तो अब मैंने एक पैन में लिया है कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल जब गर्म होगा तो इसके बीच में हम शामिल कर देंगे जनाब ज़ीरा। ज़ीरा था डेढ़ चम्मच। ज़ीरा को हमने करना है गोल्डन, ना कि इसको काला नहीं करना, ठीक है। इसका कलर इतना चेंज करना है कि गोल्डन कलर हो जाए और उसमें से खुशबू आने लगे। तो इसके बीच में हम शामिल कर देंगे टमाटर और अदरक लहसुन। ये देखें यहाँ मैं ज़ीरा भून रही जब इसके ऑयल के बीच में बुलबुले से बनेंगे, यानी गर्म हो जाएगा वो और दोनों चीज़ें पक जाएँगी ज़ीरा। अब जनाब इसमें बारी आएगी टमाटर ऐड करने की। अब मैं इसमें शामिल करूँगी टमाटर, जो मैंने दो टमाटर लिए थे और इसको बारीक बारीक कटिंग किया था। और साथ इसके बीच में शामिल कर देंगे हम अदरक लहसुन और इसको अच्छे से भून के फिर मैं इसे कर दूँगी कवर, ताकि टमाटर अपना पानी छोड़े और ये थोड़े नरम हो जाए। जब टमाटर थोड़े नरम होंगे तो बाद में हम इसके बीच में शामिल करेंगे मसाला जात। कोई ख़ास मसाले नहीं इसमें डालने, सिर्फ नमक, मिर्च, हल्दी, ये तीन मसाले इसमें डालेंगे। इंतहाई सिंपल और सादा रेसिपी है, बहुत मज़े की बनेगी ये। ये इसमें मसाले शामिल कर देने हमने और बाद में इसमें थोड़ा सा हमने पानी शामिल करके मसाला अच्छे से भून के फिर हमने इसे कवर कर देना है कि इसके साइडों पे ऑयल आ जाए। और दो तीन व्लॉग में आपको पता चल ही रहा होगा मेरी आवाज़ से कि मेरी तबीयत नहीं सही, लेकिन ये घर का काम भी है तो फिर मैंने कहा साथ व्लॉग भी मैंने लाजमी बनाना है। तो ये यहाँ मेरा मसाला भून गया था, ऑयल साइडों पे आ गया था कि मैं ढक्कन हटा के आपको दिखाती हूँ। बस ये है कि व्लॉग बनाना लाजमी ज़रूरी है, मैं नहीं चाहती कि एक दिन भी मेरा मिस हो। यहाँ देखें जनाब, यहाँ मेरा ये मसाला भून गया था। अब इसके बीच में मैंने शामिल करना है कि आलू। अच्छा, बाज़ लोगों को अगर शोरबे वाले आलू नहीं बनाने, भुने हुए आलू बनाने, तो वो इसे यहीं पे आलू को दो तीन मिनट अच्छी तरह से फ्राई करना है। फ्राई करके वो इसे ना कवर कर दें, इसी में आलू गल भी जाएंगे और खुश्क आलू बन जाएंगे। लेकिन मुझे चाहिए थे शोरबे वाले आलू। मैं आलू को यहाँ पे दो तीन मिनट अच्छे से भूनूंगी मसाले के बीच में, बाद में इसके बीच में भी शामिल कर दूँगी पानी, जितना मुझे इसमें पानी चाहिए। अब ये वाला मग मैं तकरीबन डेढ़ से पौने दो डालूँगी बस। बाद में पानी डाल के इसके बीच में पौने दो मैंने किया था, मग डाला था पानी का। तो जनाब इसे मैं एक दफ़ा चला के और इसे मैं कवर कर दूँगी। मुझे जितनी इसकी क्वांटिटी शोरबे की भी चाहिए और कि ये इसके बीच में गल भी जाए और खुश्क भी हो जाए पानी इसका।
तो बाद में इसको आपने फ़िफ़्टीन मिनट पकाना है। फ़िफ़्टीन मिनट के बाद आपने इसमें पिसा हुआ गरम मसाला और थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल के रेडी कर लेना, ठीक है। यहाँ पे मेरे आलू बन गए थे, ये देखें साइडों पे ऑयल ऑयल आ गया था। और अगर आप <laughs> मेरे व्लॉग में थोड़ी बहुत बोलने में गलती हो तो मैं उसके लिए माजरत चाहती हूँ, क्योंकि मेरी तबीयत नहीं सही। अब मैं आपको इसकी फ़ाइनल लुक बताऊँगी, दिखाऊँगी। मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो, आपने मुझे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना है। इसे बॉयल राइस और पराठे के साथ इंजॉय करें। अल्लाह हाफिज़।